न salman, ना शाहरुख, ना अक्षय, ना ajay, असली Hero निकले Shahid Kapoor. Shahid Kapoor ने ऐसा क्या किया है कि उन्हें असली Hero कहा जा रहा है, मैं आपको बताती हूँ। Shahid Kapoor की फिल्में पिछले कुछ समय से काफ़ी पसंद की जा रही है। कबीर सिंह और हाल ही में आई जर्सी का तो सिर्फ trailer आया, लेकिन उसके बावजूद film बड़ी इम्पैक्टफुल दिख रही है। Shahid Kapoor की ये film 31 दिसंबर 2021 को रिलीज़ होने वाली थी, लेकिन अब मेकर्स ने इस film की रिलीज़ को पोस्टपोन कर दिया है। नेक्स्ट रिलीज़ डेट अभी तक अनाउंस नहीं हुई है। रिलीज़ पोस्टपोन करने के पीछे का कारण एक ही है, ओमिक्रॉन। अब तो महाराष्ट्र में थर्ड वेव अनाउंस कर दी है। ऐसे में ओमिक्रॉन के चलते थिएटर्स के बंद होने की स्थिति आ गई है और इसीलिए सभी film मेकर्स ने अपनी film को पोस्टपोन करने के बाद या तो जब ये सब कुछ ठीक हो जाएगा तब रिलीज़ करेंगे या फिर ओटीटी पर रिलीज़ करेंगे। ऐसे में जर्सी film के मेकर्स की पिछले दो दिनों में काफ़ी कॉन्वर्सेशन हुए और मीटिंग हुए। इसी दौरान डिस्कस ये भी किया जा रहा था कि क्या इस film को ओटीटी पर रिलीज़ किया जा सकता है, क्या इस जैसी film के लिए ओटीटी एक प्रावधान है। तो इस पर Shahid Kapoor ने मेकर्स को एक सजेशन दिया। उन्होंने रिक्वेस्ट की एक्चुअली कि मुझे ये film ओटीटी पर रिलीज़ नहीं करवानी है, मैं चाहता हूँ कि आप इस film को थिएटर में ही रिलीज़ करें, चाहे जितना टाइम लगे, और अगर ज़रूरत लगे, अगर आपको लगता है कि ऐसा करने से नुकसान होगा तो आप मेरी फ़ीस में से पैसा काट लें। Shahid Kapoor ने मेकर्स को ये ऑफर रखा कि आप बताइए कि film को डिले करने से कितना नुकसान होगा। मेकर्स ने कहा कि कम से कम पाँच करोड़ का तो होगा ही। तो Shahid Kapoor ने कहा कि आपने मुझे इकतीस करोड़ की फ़ीस दी है, उसमें से पाँच करोड़ आप काट लेना। इसके बाद मेकर्स ने यह भी कहा कि स्थिति और ज़्यादा बिगड़ी और चीज़ें शुरू नहीं हुई तो ये कॉस्टिंग जो है दस करोड़ तक पहुंच सकती है। Shahid उसके लिए भी रेडी हो गए। उन्होंने कहा कि मेरी फीस से दस करोड़ काट लो, लेकिन film जो है वो थिएटर पर ही रिलीज़ होनी चाहिए। जाहिर सी बात है, Shahid Kapoor जैसे एक्टर्स जो अपना टैलेंट का लोहा मनवा रहे हैं, उसके बावजूद इंडस्ट्री में अंडररेटेड है, क्योंकि उनके सीनियर कैटेगरी जो है वो अभी रिटायर होने को तैयार ही नहीं है। ऐसे में Shahid, ऋतिक, इन सब Stars को इतना फुटेज और इतना माइलेज नहीं मिल पाता है। यही कारण है कि किस तरह के प्लेटफॉर्म पर Shahid की film रिलीज़ होती है, ये उनके लिए बड़ी बात है। यही कुछ सुशांत सिंह राजपूत के साथ हुआ था। film ड्राइव को वो चाहते थे कि थिएटर में रिलीज़ हो, लेकिन करण जौहर ने उस film को ओटीटी प्लेटफॉर्म पर ही रिलीज़ कर दिया, जिससे सुशांत सिंह राजपूत काफ़ी नाराज़ थे।